तो गाइस डेल की तरफ से आपको लैपटॉप चाहिए था, एक आप लोग को प्रोफेशनल ग्रेड का लैपटॉप चाहिए, बड़ा स्क्रीन हो 15.6 इंच की, एक स्मूथ बटरी 120 हर्ट्ज की आप लोग को डिस्प्ले चाहिए, साइज जो ट्वेल्व जनरेशन के साथ आए और यहाँ पे परफॉर्मेंस आप लोग को सारी जो है ना आसानी से करवा दे, कोई भी लैग स्टटर वगैरह नहीं चाहिए फ्रॉम डेल। तो ये है ना, तो चलिए इस बॉक्स को खोलते हैं, देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या है और यहाँ पे परफॉर्मेंस सारे आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो चलिए एक एक स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मेरा नाम है सोम विश्वास, आप देख रहे हैं fresh updates. अगर मेरा कंटेंट अच्छा लगे तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब शेयर बाद में करना। फर्स्ट चीज है Telegram ग्रुप जाके ज्वाइन करो, at the rate fresh updates मेरा हैंडल है, जहां पे आप लोगों को इंस्टेंट डील्स वगैरह मिलेगा जो आपके लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद होगा। फ्री में बहुत लोगों को फायदा हो चुका है, आपका भी होने वाला है, तो जाओ यार ज्वाइन करो। तो ये वाला लैपटॉप मुझे प्रोवाइड किया है इनोवेशन लैपटॉप स्टोर, जो कि गुवाहाटी असम के अंदर सिचुएटेड है। अगर आप लोग नॉर्थ ईस्ट से हो या फिर असम से हो, आप डायरेक्टली गुवाहाटी में आके स्टोर विजिट कर सकते हो। वहाँ पे आप लोग को पीसी पार्ट चाहिए, अमेजिंग आप लोग को कोई भी पीसी बिल्ड करवानी है, लैपटॉप चाहिए, कोई भी एसेसरीज चाहिए, सब कुछ मिल जाएगा जो कि आप लोग वहाँ से डायरेक्टली परचेस कर सकते हो। अलॉन्ग विद that नीचे आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनका लिंक नंबर सब कुछ मिल जाएगा, आप जाके जरूर चेकआउट करना। और कुछ भी डाउट है आप डायरेक्टली उनको व्हाट्सएप या फिर कॉल जरूर करना। तो चलिए अभी डायरेक्टली बॉक्स खोलते हैं। तो डेल का जो बॉक्स है कुछ ऐसा हमें मिलता है। फ्रंट साइड में हमें डेल की ब्रांडिंग मिल जाती है और यहाँ पे ऊपर के साइड में हमें इंटेल इनसाइड का स्टिकर मिलता है, बाकी कुछ है नहीं। तो चलिए बॉक्स को जल्दी जल्दी खोलते हैं। तो बॉक्स के अंदर फर्स्ट चीज हमें मिलती है लैपटॉप। लैपटॉप को हम लोग रखते हैं साइड में और साइड में एक बॉक्स है। बॉक्स के अंदर हमें फर्स्ट चीज देखने को मिलता है एक अडाप्टर, जो कि 65 वाट की यहाँ पे अडाप्टर मिलती है, जो कि फास्ट चार्ज डेल की तरफ से सपोर्ट करता है। अलॉन्ग विद that यहाँ पे एक चार्जिंग केबल भी आप लोग को मिल जाता है इनसाइड द बॉक्स. और बाकी बॉक्स के अंदर कुछ है नहीं, तो जल्दी जल्दी लैपटॉप को देखते हैं। तो लैपटॉप के फर्स्ट लुक की बात करें, कुछ ऐसा आप लोग को फ्रंट साइड में डेल की ब्रांडिंग मिलती है, फुल आप लोग को मेटलिक डिजाइन के साथ मिलती है, पॉलीकार्बोनेट आप लोग को प्लास्टिक सा कवर मिल जाता है जो कि मेटलिक फिनिश के साथ आता है। यहाँ पे कोटिंग वगैरह बहुत सही तरीके से की गई है। अलॉन्ग विद that यहाँ पे बैक साइड की बात करें, बैक साइड में आप लोग को टेक्सचर जो है प्लास्टिक यहाँ पे मिल जाती है, इंस्पिरॉन की ब्रांडिंग बीच में है और यहाँ पे आप लोग को जो एयर इनटेक के लिए वेंस दिया गया है, रबर क्लिप्स आप लोग को चार नीचे मिल जाती है और बहुत ही मिनिमल और सोबर लुक यहाँ पे मिल जाएगा, जो कि डेल का जो है ना यूएसपी है और दिखने में बहुत ज्यादा प्रीमियम लगता है जब भी आप लोग इसको होल्ड करोगे। साइज की बात करें 15 इंच की साइज है, तो आप लोग को जो है थोड़ा बड़ा साइज का यहाँ पे लैपटॉप मिलता है। तो चलिए फर्स्ट जो लैपटॉप की ड्यूरेबिलिटी टेस्ट देख लेते हैं। तो फर्स्ट इसके ग्रिप बहुत ज्यादा सही आप लोग को मिलती है। अगर मैं बात करूँ टॉप लिड फ्लेक्स की, तो लाइट आप लोग को टॉप लिड फ्लेक्स यहाँ पे मिलता है, तो उस पर आप लोग को दिक्कत नहीं आएगा। उसके बाद यहाँ पे वन हैंड टेस्ट की अगर बात करते हैं तो वन हैंड टेस्ट में ये बिल्कुल नहीं खुलने वाला। यहाँ पे आपको जो है बीच में इसको प्रेस करके उसके बाद इसको खोलना होगा। तो यहाँ पे वेट डिस्ट्रीब्यूशन उतना भी ज्यादा आप लोगों को सही नहीं मिलता है। अगर मैं बात करूं यहाँ पे डिजाइन की, तो देख पा रहे हो आप लोग, जब मैं इस लैपटॉप के लीड को ओपन कर रहा हूँ। यहाँ पे एक आप लोग को जो अपलिफ्ट अर्गोनॉमिक डिजाइन आप लोग को मिल जाती है, जिसकी मदद से ये थोड़ा जो है ना कीबोर्ड ऊपर के साइड में टिल्ट हो जाता है और नीचे आप लोग को गैप प्रोवाइड करता है, जिसकी मदद से एयर फ्लो जो है बहुत सही तरीके से दोनों साइड से होने वाली है, जिसकी मदद से जो सिस्टम कूल ज़्यादा टाइम तक रहेगा। और यहाँ पे एक डिटेलिंग में बहुत ज़्यादा ध्यान दिया गया है। आप लोग अगर यहाँ पे नोटिस कर रहे हो इस जगह पे और इस जगह में रबर ग्रिप्स दिया गया है, ताकि जब आप इसको जो है ओपन करते हो, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, जब आप इसको ओपन करते हो तो नीचे से ये डायरेक्टली जो है ग्रिप प्रोवाइड करता है और लैपटॉप आप इतना जो है इसको एक्सटेंड कर सकते हो, उससे ज़्यादा आप लोग बैक नहीं जा सकते। तो ये चीज़ था अबाउट डिस्प्ले। तो हिंज क्वालिटी मुझे बहुत ज़्यादा बढ़िया लगी इस वाले लैपटॉप की, जो कि आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं देने वाला, ठीक है। उसके बाद मैं अगर बात करूँ यहाँ पे कीबोर्ड फ्लेक्स की, तो कीबोर्ड फ्लेक्स आप लोग को हल्का फुल्का कीबोर्ड फ्लेक्स मिलता है, जो कि नॉर्मल सारे बेसिक लैपटॉप्स के अंदर आप लोग को मिलती है। डेल की जितने भी सेवेंटी टू एटी थाउजेंड का बिल्ड है उसके अंदर सेम आप लोग को क्वालिटी मिलने वाली है। उसके बाद अंदर के साइड में हमें यहाँ पे कोर आई फाइव का स्टिकर मिलता है। अलॉन्ग विद that यहाँ पे डेल की बहुत सारी इंफॉर्मेशन दी गई है। टच पैड की क्वालिटी की बात करें, फुली प्लास्टिक टच पैड ही है, बट रेस्पॉन्सिव है और बड़ा साइज का ट्रैक पैड है, तो उस पर आप लोग को कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। बट माउस वगैरह यूज़ करोगे तो उससे आप लोग को बेटर यहाँ पे परफॉर्मेंस मिलेगा। और अगर मैं बात करूँ कीबोर्ड लेआउट की, तो देखो यार कीबोर्ड लेआउट एकदम बड़े साइज का कीबोर्ड लेआउट मिलता है। अलॉन्ग विद that ये बैकलिट कीबोर्ड है, तो आप आसानी से यहाँ पे जो है ना कीबोर्ड को इजीली लाइट अप कर सकते हो फ्रॉम एफ फाइव की, और उसकी मदद से आप लोग दो लेवल तक की यहाँ पे ब्राइटनेस को इंक्रीज कर सकते हो और एक ऑफ मोड आप लोग को मिल जाती है। तो लो लाइट कंडीशन में आप आसानी से इसको यूज करना है कर पाओगे। तो अगर डिस्प्ले के अगर बेजल्स की बात करें, थोड़े बहुत आप लोग को बेजल्स मिलती है ऊपर और नीचे के साइड में, और साइड में आप लोग को नैरो बेजल डिजाइन यहाँ पे मिल जाती है। तो चलिए आगे हम लोग लैपटॉप पे बढ़ते यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी हमें देख लिया। बिल्ड क्वालिटी मुझे सही लगा इस लैपटॉप का एज पर प्राइस, और जो डेल की ब्रांडिंग है, डेल कुछ ऐसा ही आप लोग को प्रोवाइड करता है। यहाँ पे जो है ना एक हाथ से अगर आप उसको लिफ्ट करते हो तो कोई भी क्रैकिंग साउंड वगैरह भी नहीं आता, तो बिल्ड क्वालिटी यहाँ पे ड्यूरेबल आप लोग को मिलती है। तो चलिए अभी इस लैपटॉप की स्पेसिफिकेशन जान लेते हैं, देन आगे बढ़ते हैं विद द review, और उसके बाद इन डिटेल सब कुछ हम लोग बात करेंगे। यहाँ पे अगर इस लैपटॉप की स्पेसिफिकेशन की बात करें, इसका मॉडल नंबर जो है यह है Dell Inspiron 3520, जहाँ पे आप लोग को आई फाइव की ट्वेल्व थर्टी फाइव यू सीरीज का प्रोसेसर मिलता है, जो कि आप लोग को बहुत ही लाइट वेट प्रोसेसर मिल जाता है और यहाँ पे आप लोग को बेटर बैटरी लाइफ भी ये प्रोवाइड करेगा। दस कोर बारह थ्रेड का प्रोसेसर है, अप टू यहाँ पे फोर पॉइंट फोर्टी गीगाहर्ट्ज़ की आप लोग को टर्बो फ्रीक्वेंसी देने वाली है। और यहाँ पे एट जीबी की डी डी आर फोर की रैम आप लोग को मिलती है। अभी के टाइम में जो थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ देना चाहिए था, एज लो एज थर्टी टू हंड्रेड तो देना ही चाहिए था, बट यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा लोअर फ्रीक्वेंसी मिलता है। और यहाँ पे स्लॉट भी एक आप लोग एडिशनल मिलेगी, जहाँ पे आप लोग को अपग्रेड करना है आसानी से कर सकते हो। और यहाँ पे आपको स्टोरेज जो मिलता है ये पाँच सौ बारह जीबी की एस एस डी का मॉडल है मेरे पास, और हाइब्रिड मॉडल भी इसकी मिल जाती है वन टी बी की एच डी और टू फिफ्टी सिक्स जीबी की एस एस डी के साथ, वो भी आप लोग को बाय करना है आसानी से कर पाओगे। उसके बाद यहाँ पे डिस्प्ले की बात करते हैं तो डिस्प्ले देखो 15.6 इंच की full H D W V A display आप लोगों को मिलती है, एंटी ग्लेयर पैनल है और यहाँ पे टू फिफ्टी निट्स की आप लोगों को ब्राइटनेस का सपोर्ट मिल जाता है। तो लो लाइट कंडीशन में या फिर आउटडोर कंडीशन में यूज कर रहे हो तो आप लोगों को डिसेंट सा परफॉर्मेंस दे देगा। पर थ्री हंड्रेड निट्स होता तो ज़्यादा अच्छा था, बट ये टू फिफ्टी निट्स के ज़्यादा ऊंचा नहीं देता है डेल।
साथ ही साथ यहाँ पे 120 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट है, जो कि आप लोग यहाँ पे डिस्प्ले सेटिंग्स के अंदर जाके इसको जो है कम करना है 60 हर्ट्ज पे डाल के भी इसको यूज करना है कर सकते हो। अलॉन्ग विद that यहाँ पे 45% के एनटीएससी मिलते हैं, कोई भी आप लोग को 100% एसआरजी वगैरह नहीं मिलता है। और यहाँ पे अगर व्यूइंग एंगल की बात करते हैं तो व्यूइंग एंगल आप लोग को डिसेंट सा प्रोवाइड कर देता है। अगर आप लोग को डे लाइट कंडीशन में इसको यूज करनी है तो हाँ दिखने में कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आता, ब्राइटनेस भी ठीक ठाक आप लोग को प्रोवाइड कर देता है। अगर मैं बात करूँ व्यूइंग एंगल की, अगर आप लोग साइड वगैरह से भी देखते हो तो आप यहाँ पे कंटेंट वगैरह वॉच करते हो तो एंजॉय करोगे। साथ ही साथ यहाँ पे कोडिंग वगैरह करते हो तो उस पर भी आप लोग को दिक्कत नहीं आएगा रिगार्डिंग डिस्प्ले। तो चलिए अभी और जो स्पेसिफिकेशन है सब कुछ इन डिटेल बात करते हैं। फर्स्ट हम लोग यहाँ पे देखते हैं पोर्ट्स की। तो पोर्ट्स की अगर बात करते हैं तो लेफ्ट साइड में हमें फर्स्ट पोर्ट जो है डीसी इन का पोर्ट मिलता है। Then H D M I one point four का एक पोर्ट आप लोग को मिलेगा, जहां पे आप लोग डायरेक्टली जो output ten eighty P sixty hertz का ही ले सकते हो। तो ये चीज ध्यान रखना, कोई भी फोर के आउटपुट ये नहीं देता है। उसके बाद यहाँ पे यूएसबी 3.2 जेन 1 का दो आप लोग को यूएसबी पोर्ट मिलता है। अगर राइट साइड की बात करें थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक एक मिलेगा, यूएसबी 2.0 की एक पोर्ट मिलेगी, एसडी कार्ड जो है फुल साइज कार्ड रीडर एक आप लोगों को मिलेगा। कोई भी आप लोग डीएसएलआर का कार्ड वगैरह यहाँ पे एक्सेस करना चाहते हो वो भी आसानी से आप कर पाओगे। उसके बाद कनेक्टिविटी रिलेटेड यहाँ पे बात करते हैं तो यहाँ पे आप लोग को wifi six two into two gig plus के कनेक्टिविटी आप लोग को मिलेगी, ताकि आप लोग यहाँ पे कोई भी कनेक्टिविटी रिलेटेड इशू तो नहीं आने वाला। ब्लूटूथ कनेक्टिविटी की बात करें तो 5.2 की लेटेस्ट ब्लूटूथ आप लोग को मिलेगी, तो उस पर भी आप लोगों को कनेक्शन रिलेटेड इशू बिल्कुल नहीं आएगा एंड डेल लैपटॉप। उसके बाद यहाँ पे अगर सॉफ्टवेयर सपोर्ट की बात करते हैं तो सॉफ्टवेयर में देखो यार ऑफिस आप लोग को 2021 के स्टूडेंट एडिशन आप लोग को मिलेगी, अलॉन्ग विद my Dell का सॉफ्टवेयर है जहाँ पे आप लोग बहुत सारी जो पीसी को ट्यून करना है, ड्राइवर को अपडेट करना है, सारी चीज़ आप लोग मैनेज कर सकते हो। पावर मोड अगर आप लोग को शफल करना है वो सारी चीज़ें कर सकते हो। यहाँ पे बैटरी मोड आप लोगों को देखना है, रैपिड चार्ज करना है या फिर अडैप्टिव रखना है, ये सारी चीज़ें आप लोग माई डेल एप्लीकेशन के थ्रू कंट्रोल आसानी से कर पाओगे। तो उसके बाद वेबकैम की बात करें, यहाँ पे आप लोग को H D seven twenty P का ही वेबकैम मिलता है थर्टी एफ पी एस की। अलॉन्ग विद that यहाँ पे मैंने एक टेस्ट ऐड किया जहाँ पे आप लोग को पता चलेगा इसके माइक क्वालिटी और वेबकैम की क्वालिटी कैसी है। तो ये रहा सैंपल, आप खुद जज कर लीजिए।
तो ये जो रिकॉर्डिंग है ये डायरेक्टली Dell Inspiron का ये जो वेबकैम है इसी से मैं शूट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे seven twenty P thirty F P S की हमें वेबकैम मिलती है। तो कुछ ऐसा आप लोग को वीडियो क्वालिटी एक्सपीरियंस मिलेगा जब भी आप लोग इस लैपटॉप को यूज़ करोगे फॉर वीडियो कॉलिंग एक्सपीरियंस। और जो ऑडियो आप लोग सुन पा रहे हो डायरेक्टली वेबकैम का ही ऑडियो है। तो कुछ इस तरीके की आप लोग को ऑडियो मिलेगी ड्यूरिंग वीडियो कॉल, या फिर अगर आप लोग कॉन्फ्रेंसिंग वगैरह करते हो तो ऐसा ही ऑडियो सुनने को मिलेगा अगर आप लोग एक्सटर्नल माइक वगैरह यूज़ नहीं करते हो।
उसके बाद स्पीकर्स की बात करें तो स्पीकर्स देखो यार यहाँ पे बॉटम फायरिंग दो स्पीकर्स आप लोग को मिलती है, जहाँ पे आप लोग को डिसेंट सा जो है लाउड यहाँ पे स्पीकर मिलता है। देखो यहाँ पे आप लोग जो है ना बहुत ज़्यादा क्लैरिटी एक्सपेक्ट मत करना, लाउडनेस आप लोग को अच्छी खासी मिल जाती है। तो एवरेज स्पीकर मैं कहूँगा आप लोग बहुत अच्छा बहुत बुरा भी नहीं कहूँगा, तो ठीक ठाक आप लोग को स्पीकर्स मिल जाती है। बट मैं रिकमेंड करूँगा ब्लूटूथ स्पीकर एक ले लो यार, हज़ार रुपये के आसपास लेगा, बहुत ही इमर्सिव ऑडियो एक्सपीरियंस आप लोग को वहाँ पे मिल जाएगा।
Alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm Getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me.
तो बैटरी की बात करें, यहाँ पे 41 वाट आवर की थ्री सेल की आप लोग को बैटरी मिलती है। ये जो लैपटॉप है आपको लगभग पाँच घंटे प्लस आप लोग को ऑन एन एवरेज जो बैटरी लाइफ है प्रोवाइड कर देगा ऑन नॉर्मल यूसेज। और जो 60 हर्ट्ज पे अगर आप लोग स्क्रीन रखते हो तब आप लोग को यहाँ पे आसानी से छः घंटे तक भी बैटरी लाइफ मिल जाएगी अगर ब्राइटनेस 50 परसेंट वगैरह में यूज़ करते हो तो। कुछ ऐसा ही आप लोग को बैटरी लाइफ नॉर्मल लैपटॉप्स में मिलता है, यहाँ पर भी सेम आप लोग को बैटरी लाइफ मिल जाएगी। और रैपिड चार्ज की टेक्नोलॉजी है तो फास्ट आप लोग इसको जल्दी से जल्दी चार्ज करना है वो भी कर पाओगे। और वेट की बात करें वन पॉइंट सिक्सटी फाइव के के आसपास इसकी वेट है, तो कैरी करना है तो ठीक ठाक है, वेट है यार 15.6 इंच की वेट, और ये आप आसानी से कैरी करना है ऑफिस में या फिर कॉलेज स्टूडेंट हो तो कॉलेज में कैरी करना है कर पाओगे। तो उसके बाद इस वाले लैपटॉप के साथ मैंने बहुत सारे टेस्ट किए जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। रिजल्ट गेमिंग टेस्ट भी मैं यहाँ पे शेयर करूंगा। तो देखो यहाँ पर मैंने चार्जर प्लग इन कर दिया था, फुल जो है बेस्ट परफॉर्मेंस मोड में सेट कर दिया था, और उसके बाद सारे टेस्ट मैंने यहाँ पे कंडक्ट किया। तो यहाँ पे मैं फर्स्ट अगर टेस्ट की बात करूँ तो क्रिस्टल डिस्क मार्क की टेस्ट की बात करें तो ये रहा कुछ टेस्ट रिजल्ट, आप देख लीजिए। देन मैंने यहाँ पे सिनेबेंच आर ट्वेंटी थ्री ट्राई किया जहाँ पे मल्टी कोर स्कोर मुझे मिला seven two four six point और सिंगल कोर यहाँ पे वन फाइव थ्री जीरो पॉइंट मिला। उसके बाद मैंने यहाँ पे पीसी मार्क टेन भी ट्राई किया जहाँ पर मुझे ओवरऑल स्कोर मिला फोर सेवन सिक्स नाइन, जो कि डिसेंट स्कोर है। यहाँ पे सारे बेसिक टास्क जो है अगर आप लोग यहाँ पे कंडक्ट करते हो तो आपको जो है कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। देखो यार यहाँ पे जितने भी टेस्ट किया ना साढ़े एट जी बी रैम कॉन्फ़िगरेशन के साथ टेस्ट किया, और अगर आप लोग को एनहांस परफॉर्मेंस चाहिए तो यहाँ पे आप लोग I S का सपोर्ट भी इस वाले सीपीयू के साथ आप लोग को मिल जाता है, जो कि एक्टिवेट होगा सिर्फ और सिर्फ डुअल चैनल के अंदर। तो एट जी बी का और एक रैम स्टिक लगाओ, उसके बाद आप लोग को यहाँ पे बेटर परफॉर्मेंस जरूर मिलेगा फ्रॉम दिस डेल लैपटॉप, जो कि ट्वेल्थ जनरेशन जितने भी लैपटॉप्स हैं ना, कोई भी ब्रांड हो, वहाँ पे डुअल चैनल कॉन्फ़िगरेशन करने पर ही आप लोग को बेस्ट परफॉर्मेंस देता है। तो ये चीज़ ध्यान रखना। I three की बात नहीं कर रहा हूँ, from i five to i seven कोई भी लैपटॉप हो और डुअल चैनल कॉन्फ़िगरेशन चाहिए होता है for best of the best performance. उसके बाद मैंने यहाँ पे गीकबेंच फाइव भी ट्राई किया जहाँ पे मुझे सिंगल कोर का स्कोर मिला वन नाइन सेवन सिक्स और मल्टी कोर यहाँ पे double four seven one score मिल गया था। एंड then open C L का स्कोर यहाँ पे मुझे मिला एट सिक्स फोर एट, जो कि ठीक ठाक स्कोर आप लोग को दे देता है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे रियल लाइफ में ट्राई किया जी टी ए फाइव गेम, जो कि नॉर्मल यहाँ पे जो टेन एट्टी पी प्रीसेट है वहाँ पे eighteen to twenty F P S दे रहा था। देन यहाँ पे सेवन ट्वेंटी पी में उसको डाउन स्केल किया मैंने, तो यहाँ पे अराउंड आप लोगों को ट्वेंटी एट से लेकर थर्टी एफ पी एस तक हमें मिला। और यहाँ पे इंटेल यू एच डी में सारे जो है ना टेस्ट यहाँ पे हो रहा था। अगर आप लोग को I S का सपोर्ट चाहिए तो आप डायरेक्टली जो है यहाँ पे एट जी बी और लगाओ, आपको जो I S का सपोर्ट मिल जाएगा, जहाँ पे आप लोग को अच्छी खासी परफॉर्मेंस यहाँ पे गेमिंग पे मिल जाने वाली है। यहाँ पे टेन एट्टी पी का जो गेमिंग है फोर्टी एफ पी एस में आप आसानी से खेल सकते हो। अगर आपने वीडियो नहीं देखा, एसुस वीवोबुक का वीडियो जो है वो जाके जरूर देखना, वीवोबुक फ्लिप, वहाँ पे मैंने एक्सप्लेन किया है और दिखाया है कि डुअल चैनल और सिंगल चैनल में कैसे ये काम करता है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे और एक गेम टेस्ट किया डेल वाले लैपटॉप के अंदर, जो कि वेलोरेंट। वेलोरेंट मैंने यहाँ पे टेन एट्टी पी लेवल में प्ले किया था और लो यहाँ पे सेटिंग्स ट्राई किया, तो मुझे यहाँ पे अराउंड 60 एफ पी एस के आसपास मिल रहा था। तो ये भी अगर आप लोग को ट्राई करना है तो हाँ गेम में ट्राई कर सकते हो, बट डुअल चैनल में करके देखो, इससे भी आप लोगों को बेटर मजा आएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे ट्राई किया वीडियो एडिटिंग। वीडियो एडिटिंग देखो यार टेन एट्टी पी लेवल ये आसानी से वीडियो एडिट कर देता है, वहाँ पे दिक्कत नहीं आएगा। जब फोर के एडिट करोगे ना तो ये रो देता है। यहाँ पे पाँच मिनट का क्लिप लगभग डेढ़ घंटे के आसपास लगा था। यहाँ पे एक लेयर था जहाँ पे कलर ग्रेड करके रखा था। अलॉन्ग विद that यहाँ पे प्ले करते वक्त भी हाफ टाइमलाइन में मुझे प्ले करना होता था। तो फोर के एडिटिंग के लिए ये मशीन एकदम आप लोग को ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस नहीं देने वाला, तो ये चीज़ ध्यान रखना। यू सीरीज का प्रोसेसर है, अगर एच सीरीज का प्रोसेसर होता तो यहाँ पे ज़्यादा परफॉर्मेंस देता, बट यहाँ पे प्रोसेसर जो है वीडियो एडिटिंग के लिए बहुत ज़्यादा वीक है, तो ये चीज़ ध्यान रखना। अगर एडिटिंग के लिए ले रहे हो तो मत लेना ये फोर के एडिटिंग आप बिल्कुल आसानी से नहीं कर सकते, आपको जो यहाँ पे लैग मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे अगर मैं बात करूँ फोटोशॉप की, तो फोटोशॉप यहाँ पे आसानी से चल जाता है, कोई भी दिक्कत नहीं। हाँ कलर एक्यूरेट डिस्प्ले नहीं है, अगर कलर एक्यूरेट काम करते हो तो ये वाला आप अवॉइड कर सकते हो, बट नॉर्मल फोटोशॉप में सारी चीज़ें आसानी से करवा देता है। अगर कोडिंग की बात करें तो आप विजुअल कोड यूज़ कर रहे हो या फिर एंड्रॉयड स्टूडियो आप लोग को यूज़ करना है, ये सारे एप्लीकेशन लेवल की कोडिंग आप आसानी से कर सकते हो। गेम डेवलपमेंट के लिए बिल्कुल नहीं है। साथ साथ जो है अगर आप लोग यहाँ पे कोई ग्राफिक्स इंटेंसिव काम करना चाहते हो तो उसके लिए भी ये लैपटॉप अच्छा नहीं होने वाला, तो ये चीज़ ध्यान रखना। ऑफिस बंदे हो, आपको जो है नॉर्मल बेसिक जो है डिग्री लेवल की प्रोग्रामिंग वगैरह करनी है, आपको वेब डेवलपमेंट करना है, स्टडी पर्पस एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए लेना है, तो हाँ बेझिझक डेल के साथ जाओ, आपको दिक्कत नहीं आएगा। टाइपिंग वगैरह करते हो तो ये बहुत बढ़िया लैपटॉप है जहाँ पे आप लोगों को बैकलिट कीबोर्ड वगैरह भी मिल जाता है। तो ओवरऑल कहूँ तो सारे मैंने कॉन्स प्रोज सब कुछ बता दिया। तो आपको कैसा लगा ये वीडियो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। इसका प्राइस दोस्तों सिक्सटी थाउजेंड के आसपास आप लोग को देखने को मिल जाएगा ऑनलाइन। तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करना, वहाँ पे बेस्ट बाय लिंक आप लोग को मिलेगा, वहाँ से जाके आप लोग परचेस करना है कर सकते हो। अगर आप लोग का स्टोर विजिट करना है वो भी जाके आप लोग डायरेक्टली कर लेना। और अगर आपको ये वीडियो अभी पसंद आए तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब शेयर अभी कर दो। मिलते किसी अगले इंटरेस्टिंग और अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay alert, stay safe and bye bye.